ग्लोबल वार्मिंग का मुख्य कारण कारखानों से निकलने वाला धुआं भी है, जिसमें सबसे अत्यधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड निकलती है। ये दोनों एक प्रकार की जहरीली गैसें हैं। इसी से ही ग्रीन हाउस प्रभाव, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट, बनता है और पृथ्वी के गरमाने की मुख्य वजह भी यही है। तो हम आगे पाठ आरंभ करते हैं। अब ब्रिटेन के वैज्ञानिक पीटर बादमस ने अपने शोध में, शोध यानी रिसर्च में, सितंबर 2016 तक आर्कटिक के 10 लाख वर्ग किलोमीटर से भी कम क्षेत्र में बर्फ बचने की संभावना व्यक्त की है। यानी वे कहते हैं कि धीरे-धीरे बर्फ सागर का रूप ले लेगी और बर्फ पिघलती जा, जाती जा रही है। आर्कटिक से बर्फ खत्म होने से वैश्विक तापमान में वृद्धि होगी, यानी जो संपूर्ण संसार है, पृथ्वी है, उसका तापमान बढ़ेगा और जलवायु में अचानक बदलाव आ जाएगा। इससे पूर्व करीब एक लाख वर्ष पहले आर्कटिक से बर्फ गायब हो गई थी। यानी कहने का तात्पर्य, जब एक एस्टेरॉयड पृथ्वी से टकराया था और कहा जाता है कि जब डायनासोरों का खात्मा हुआ था उसी समय ही बर्फ गायब हो गई थी, इतना तापमान बढ़ गया था। तो आप चित्र में भी आप देख सकते हैं कि किस प्रकार ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव पड़ रहा है और तापमान बढ़ने से क्या-क्या बदलाव आ रहे हैं। धरती का तापमान बढ़ने के जिम्मेदार हम स्वयं हैं। भौतिक यानी फिजिकल सुख सुविधा के साधनों को जुटाने के लिए, यानी हम अपनी सुख सुविधाओं को जुटाने के लिए ऊर्जा के स्रोतों का अत्यधिक प्रयोग करते हैं। जैसे मशीनरी हो गई, कार्स हो गई, गाड़ियां हो गई, इनका हम अधिक से अधिक प्रयोग करते हैं। इससे वायुमंडल में, एटमॉस्फेयर में, वायुमंडल यानी एटमॉस्फेयर में, जैसा कि आप चित्र में भी देख सकते हैं, इन सभी चीज़ों से वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प यानी ह्यूमिडिटी, नाइट्रस ऑक्साइड आदि की मात्रा इतनी बढ़ चुकी है कि यह धरती पर आने वाली सूर्य की गर्मी को बाहर नहीं जाने देती। इसे वैज्ञानिक ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं। पृथ्वी के गरमाने की मुख्य वजह यही है। तो आप जान गए हैं कि पृथ्वी गर्म क्यों हो रही है।
भविष्य में जलवायु परिवर्तन यानी तापमान के उतार चढ़ाव का अनुमान लगाने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ ने वर्ष 1988 में एक वैज्ञानिक दल का गठन किया था। Inter government panel on climate change IPCC नाम से गठित इस पैनल के अनुसार वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी की सर्दी में पृथ्वी के औसत तापमान में आधा डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हुई और 1990 का दशक मौसम के हिसाब से इतिहास का सबसे गर्म दशक बना। अब आपने दो चित्र देखे जिसमें पेरिस जलवायु समझौते, जो कि यूएनओ द्वारा ही अपनाया गया था, वहाँ पर ये सब हुआ और सभी देश, चाहे अमीर हो चाहे गरीब, उन सभी देशों में ग्लोबल वार्मिंग को कम करने का यह संकल्प लिया गया ताकि जो वहाँ की जनता है इसके दुष्प्रभावों से बच सके। और उनमें यह सोचा गया कि जो सोलर ऊर्जा है उसका अधिक से अधिक उपयोग किया जाए।